नमस्कार दोस्तों, welcome to PK classes. दोस्तों, Gantt chart, Gantt chart क्या है एंड कैसे Gantt chart को ड्रा किया जाता है, how to build a Gantt chart, benefits and use of Gantt chart. Gantt chart के क्या फायदे हैं और कहां पे हम इसको उपयोग करते हैं, आज हम जानेंगे Gantt chart के बारे में। सब्जेक्ट आपका इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग एंड एर्गोनॉमिक्स है, जिसमें अक्सर हमारा Gantt chart के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है। तो सबसे पहले Gantt chart क्या है इसको देखेंगे। Gantt chart, तो Gantt chart जो है, Gantt chart is a graphical representation of activity against time. Means जो Gantt chart है, Gantt chart के थ्रू हम जब कोई भी वर्क करते हैं, किसी भी प्रोजेक्ट के ऊपर काम करते हैं, तो हम टाइम के सापेक्ष में कि जो हमारा प्रोजेक्ट है वो किस एक्टिविटी में, किस टास्क के अंदर कितना समय लगेगा या कितना समय लेगा, इसको हम किस में रिप्रेजेंट करते हैं, Gantt chart. Gantt chart एक graphical representation of activity against time, मतलब टाइम के सापेक्ष कि आप एक्स काम को कर रहे हो, वाई काम को कर रहे हो, जेड को कर रहे हो, तो ये अलग-अलग आपके टास्क हैं। इन टास्क को करने में आपको कितने मंथ्स लगेंगे, हम टाइम को मंथ्स में, डे में या वीक में रिप्रेजेंट करते हैं कि किसी भी प्रोजेक्ट वर्क के कंप्लीशन में स्टार्टिंग से लेके किस एक्टिविटी में कितना समय कंज्यूम होगा, इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं किसमें, Gantt chart के अंदर। The Gantt chart was created by Henry Gantt in 1917। जो लॉरेंस हेनरी गैंट थे, इनने 1917 में इस चार्ट को क्रिएट किया था। इसके पहले इस चार्ट की अवधारणा की थी दूसरे साइंटिस्ट ने, लेकिन जो हेनरी गैंट हैं इनने उस 1917 में इसको क्रिएट किया टू इंप्रूव प्रोजेक्ट प्लानिंग। किस उद्देश्य से क्रिएट किया था? किसी भी प्रोजेक्ट की प्लानिंग में सुधार के लिए, to improve project planning, scheduling and tracking work progress. दूसरा, एक टाइम टेबल बनाने के लिए कि भैया हम एक कोई कंस्ट्रक्शन या मल्टी बना रहे हैं, हमको किसी रेलवे लाइन का प्रोजेक्ट मिला है, तो इसकी आपको प्लानिंग करना पड़ेगी, रिप्रेजेंट करना पड़ेगा कि आपको किस टास्क को कंप्लीट करने में कितना समय लगेगा, इसका एक टाइम टेबल बनेगा जिसको आप शेड्यूल बोलेंगे, इसकी प्लानिंग होगी। दूसरा, कितना काम हमारा कंप्लीट हो गया है एक पर्टिकुलर टाइम में, इसकी प्रोग्रेस को ट्रैक करने में क्या करता है, मदद करता है। बेसिकली हम किसी भी फील्ड में Gantt chart के लिए अप्लाई कर सकते हैं, चाहे वो आपका बैंक हो, चाहे कोई सॉफ्टवेयर हो, हर जगह पे हम इसको अप्लाई करके अपने वर्क को, जो वर्क की प्रोडक्टिविटी है, कार्य करने की दर है, या जो हमारा टाइम टेबल शेड्यूल होता है, उसको प्रॉपर इंप्लीमेंट करके कंप्लीट कर सकते हैं। तो दोस्तों, जो भी छात्र PK Classes में फर्स्ट टाइम है, जो अभी भी PK Classes से नहीं जुड़े हैं, वह चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें। साथ ही दोस्तों, वीडियो में अंत तक बने रहें, जिससे Gantt chart से संबंधित समस्त जानकारी आप प्राप्त कर सकें। Nowadays project manager and team members use to Gantt chart for plan projects. आजकल जो प्रोजेक्ट मैनेजर्स होते हैं और जो प्रोजेक्ट के टीम मेंबर्स होते हैं वो उपयोग करते हैं Gantt chart को फॉर प्लान प्रोजेक्ट्स, किसी भी प्रोजेक्ट की प्लान के लिए। क्रिएट अ प्रोजेक्ट शेड्यूल, उस प्रोजेक्ट के शेड्यूल मींस टाइम टेबल के बनाने में Gantt chart का यूज होता है। क्योंकि भाई आपको कहीं टेंडर मिला, गवर्नमेंट टेंडर या प्राइवेट टेंडर आपने लिया, तो उस टेंडर में आपको सारी चीजें फिल करना पड़ती हैं कि आप इस पर्टिकुलर टास्क के लिए सिक्स मंथ में कंप्लीट करके देंगे, फोर मंथ में कंप्लीट करके देंगे या थ्री मंथ्स में। तो उस प्रोजेक्ट से संबंधित जितनी भी एक्टिविटी उसमें इन्वॉल्व हो रही है, जितने भी टास्क इन्वॉल्व हो रहे हैं, उन सबको आपको वन बाय वन स्पेसिफाई करना पड़ेगा और हर टास्क की एक स्पेसिफिक टाइम लिमिट सेट करना पड़ेगी कि इतना पर्टिकुलर काम आप इतने वन मंथ में या टू मंथ्स में कंप्लीट करेंगे। और आपको उसी टास्क या जो आपका चार्ट है गैंट, इसी प्लान के तहत आपको अपने वर्क को परफॉर्म करना पड़ेगा, तभी आपका वर्क होगा, अदरवाइज आप वर्क टाइम पे नहीं कर पाएंगे। तो एक तो आपका क्या है, इसका उपयोग हम करते हैं प्रोजेक्ट की प्लान के लिए, प्रोजेक्ट के शेड्यूल के लिए, allocate resources and track project progress. Means हमारे पास उस प्रोजेक्ट से संबंधित कौन-कौन से रिसोर्सेस उपलब्ध हैं जिनका हम प्रोजेक्ट में उपयोग करेंगे, इसका भी पता होना चाहिए। हमारे पास कुछ भी उपलब्ध नहीं है, हमने टेंडर ले लिया तो हम करेंगे कहां से टाइम से, आपको यह भी ध्यान रखना है। और ट्रैक प्रोजेक्ट प्रोग्रेस, और प्रोग्रेस की कितना काम हो गया है, जो हमने टाइम लिमिट सेट की है, क्या उस टाइम पे ये वर्क कंप्लीट हुआ है, उसी के अकॉर्डिंग इसकी ट्रैकिंग के लिए भी जो Gantt chart है वो काफी उपयोगी होता है। तो ये हमारा बेसिकली Gantt chart का फंक्शन होता है। अब इसको हम कैसे ड्रा करते हैं इसके बारे में जानेंगे।
तो Gantt chart को ड्रा करने के लिए, जैसे कि Gantt chart जो है इसमें हम वर्टिकल एक्सिस पर रिप्रेजेंट करते हैं प्रोजेक्ट टास्क या अपनी एक्टिविटी के लिए कि एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में कंप्लीट करने में स्टार्टिंग से एंड तक कितनी एक्टिविटी इन्वॉल्व होंगी और किस एक्टिविटी के अंदर कितना समय लगेगा। तो a Gantt chart is constructed with a horizontal axis representing the total time span of the project. इसमें जो हॉरिजॉन्टल एक्सिस है इसमें हम टोटल टाइम को दिखाते हैं, टोटल टाइम को शो करते हैं प्रोजेक्ट का, और ये हमारा जो टाइम है ये हमारा अलग-अलग पार्ट में क्या होता है, बढ़ता जाता है कि जैसे हमारा यहाँ पे नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फेब, मार्च, ये हमने अलग-अलग मंथ्स को रिप्रेजेंट किया है। तो means broke down into increment months and on vertical axis representing the project task. और जो हमारी वर्टिकल एक्सिस होती है उस पर हम किसके लिए दिखाते हैं, हमारे प्रोजेक्ट के टास्क। टास्क का मतलब है कि सबसे पहले आपको प्रोजेक्ट कोई प्लान करना पड़ेगा कि हमको एक्चुअल में क्या काम करना है। तो प्लान करने के बाद उसमें रिसोर्सेस उपलब्ध, कितने रिसोर्सेस हैं, क्या-क्या उसमें लगेगा, इसको भी आपको एलोकेट करना पड़ेगा। फिर उस प्रोजेक्ट की आपको प्लानिंग हो गई, रिसोर्सेस उपलब्ध हो गए, इसके बाद उसमें काम करना पड़ेगा। तो ये हमारी एक्टिविटी या टास्क कहलाएँगे कि किसी भी वर्क को कंप्लीट करने के लिए आपको किस स्टेज या कौन-कौन से टास्क इससे संबंधित हैं जो इन्वॉल्व हो रहे हैं, उसको वन बाय वन आपको रिप्रेजेंट करना पड़ेगा और किस टास्क में कितना समय लगेगा ये भी आपको दिखाना पड़ेगा। Horizontal bars of varying length represent the sequence. जो हॉरिजॉन्टल बार्स हैं अलग-अलग लंबाई के, जैसे कि इसमें आप देख पा रहे हैं इस चार्ट में, हॉरिजॉन्टल आपके जो बार्स हैं आप varying length, bars means ए वाले जो बार्स हैं वन टू थ्री फोर फाइव, ये फाइव एक्टिविटी के लिए आपको अलग-अलग बार्स दिखाए गए हैं। एक्टिविटी हम वर्टिकल एक्सिस में टास्क के नाम से दिखा रहे हैं। ये एक्टिविटी है planning, research, design, implement, follow up. तो ये जो आपकी टास्क नेम है या एक्टिविटी है, इसके लिए हमारा जो बार है ये हमारी वेरिंग लेंथ्स का है, अलग-अलग साइज का है। Represent the sequence, timing and time span for each task, जो दिखाता है कि किस टास्क को कंप्लीट करने के लिए कितना समय लगेगा। तो इसकी लेंथ से हम मेजर कर सकते हैं total time taken for completion of a project. किसी भी प्रोजेक्ट के कंप्लीट होने में, वर्क को कंप्लीट होने में कितना समय कंज्यूम होगा, इसको हम कैलकुलेट करके पहले से फाइनलाइज कर सकते हैं। और इसी के अकॉर्डिंग हमारा एक टाइम टेबल बनेगा कि आपकी सबसे पहले प्लानिंग है तो प्लानिंग में आपको फिफ्टीन डे या टू मंथ्स लगे, इसके बाद आपने रिसर्च किया, रिसर्च के लिए आपको वन मंथ लगा। डिजाइन, डिजाइन में आपको कुछ समय लगेगा, इसको इंप्लीमेंट कराना, इंप्लीमेंटेशन में भी आपको टाइम लगेगा और फॉलो अप। तो ये तो आपका एक रफली फॉर एग्जाम्पल के लिए दिखाया गया है। इसमें आप किसी भी फील्ड में आप इसको अप्लाई कर सकते हो। Gantt chart के लिए आप बैंक में भी अप्लाई कर सकते हो, कोई सॉफ्टवेयर के डेवलपमेंट में भी अप्लाई कर सकते हो, कहीं कोई सॉफ्टवेयर के इंस्टॉलेशन में भी आप अप्लाई कर सकते हो। आपको ये सॉफ्टवेयर पर्टिकुलर इतनी जगहों पे आपको इंस्टॉल करना है तो कितना समय लगेगा, उसकी ये पूरी प्लानिंग आप किस जगह पे कितने नंबर ऑफ सिस्टम्स हैं, कितनी जगह पे आपको, तो उसके अकॉर्डिंग आपका अलग-अलग नंबर ऑफ सिस्टम के अकॉर्डिंग अलग-अलग समय कंज्यूम होगा सॉफ्टवेयर को रन करने के लिए, इंस्टॉल करने के लिए। इसी प्रकार आप मैन्युफैक्चरिंग में चले जाइए, बैंक सेक्टर में चले जाइए, इंडस्ट्रीज में चले जाइए, हर जगह पे हम Gantt chart को उपयोग करके अपने वर्क इफिशियंसी को बढ़ा सकते हैं, प्रोडक्टिविटी को इम्प्रूव कर सकते हैं और टाइम से हम काम को कंप्लीट कर सकते हैं। तो ये हमारा जो Gantt chart है वो इस प्रकार से बनाया जाता है। अब इसमें हम आगे देखेंगे इसके Benefits. Use तो आपको मालूम ही है कि एक हमारे प्रोजेक्ट के प्लान करने में, प्रोजेक्ट की शेड्यूल बनाने में, इसके बाद आपके वर्क प्रोग्रेस ट्रैकिंग में उपयोग होता है। साथ ही इसको हम इंडस्ट्री में, मैन्युफैक्चरिंग फील्ड में, सॉफ्टवेयर में, बैंकिंग में, कई जगह पे यूज कर सकते हैं। These are the applications of Gantt chart. Now benefits of Gantt chart, इसके क्या Benefits हैं, क्या फायदे हैं? इंप्रूव प्रोडक्टिविटी। यदि हम इसके लाभ या फायदे की बात करें, एडवांटेजेस की बात करें, तो Gantt chart से हमारी जो प्रोडक्टिविटी है, किसी भी प्रोजेक्ट या किसी कार्य की दर है, वो बढ़ जाएगी, उसमें सुधार होगा। Second, easily communicate the project plan with your team. यदि हमारे पास पूरा प्रोजेक्ट की प्लानिंग है, Gantt chart है, तो इसको हम आसानी से अपने टीम मेंबर के साथ शेयर कर लेंगे, तो टीम मेंबर्स को काम करने में आसानी होगी, वर्क को परफॉर्म करने में आसानी होगी। थर्ड पॉइंट है प्रिवेंट रिसोर्सेस ओवरलोड। जो हमारे प्रोजेक्ट हैं, ये जरूरी नहीं है कि आपके पास एक ही प्रोजेक्ट चल रहा हो सकता आपके साथ एक साथ चार प्रोजेक्ट रनिंग में हो, तो किसी एक जगह पे हमारा जो रिसोर्सेस हमारे पास उपलब्ध हैं वो रिसोर्सेस ओवरलोड ना हो, इसको रोकने में भी, इसको कम करने में भी हमको फायदा मिलता है। किससे? जब हमारे पास एक Gantt chart हो, एक प्लान हो, शेड्यूल हो।
मैनेज कॉम्प्लेक्स इंफॉर्मेशन, कोई भी कॉम्प्लेक्स इंफॉर्मेशन है, इन इंफॉर्मेशन को मैनेज करने में भी Gantt chart हेल्प करता है। बैलेंस मल्टीपल प्रोजेक्ट्स, मल्टीपल का मतलब है एक के साथ अधिक प्रोजेक्ट्स भी आपके रनिंग में हैं, चार प्रोजेक्ट पे काम चल रहा है, तो उसको बैलेंस करने में Gantt chart काफी सहायता प्रोवाइड करेगा। इसके बाद सेट रियलिस्टिक डेडलाइंस, अब इसमें कोई भी एक डेडलाइन सेट करना है कि भाई आपने 10 किलोमीटर आपको रोड बनाना है, तो उसमें आपको ये पता होना चाहिए कि 10 किलोमीटर आप 10 साल में बनाओगे या 6 महीने में बनाओगे या 1 मंथ में बनाओगे। ये तो आपको अपने उपलब्ध रिसोर्सेस, टीम मेंबर्स और इसके बाद आपको अपनी प्लानिंग, बजट, इन सबके अकॉर्डिंग आपको Gantt chart से पहले ही डेडलाइन सेट करना पड़ेगी कि भाई इस काम को हमको 15 डे में या 1 मंथ में कंप्लीट करके देना है। तो सेट रियलिस्टिक डेडलाइंस, इससे हम एक डेडलाइन को सेट करने में क्या करते हैं, हेल्प मिलती है, मदद होती है। तो दीज आर द एडवांटेजेस या Benefits of Gantt chart. इसके बाद मोटिवेट्स टीम मेंबर्स, जो हमारे प्रोजेक्ट में जितने भी टीम के सदस्य हैं, जितने भी मेंबर्स इन्वॉल्व हैं, उनको मोटिवेट करने में भी हमको Gantt chart से काफी हेल्प मिलती है। ठीक, आज का वीडियो इतना ही। आई होप आप समझ गए होंगे Gantt chart क्या है, कैसे बनाया जाता है, क्या इसके फायदे होते हैं और कहाँ पे उपयोग किया जाता है। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों को बहुत-बहुत धन्यवाद।